Hello everyone, welcome to my channel. आज हम Modern Electronic Communications के आगे के न्यूमेरिकल्स देखेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने इसके कुछ न्यूमेरिकल्स और इम्पोर्टेंट फॉर्मूलाज देखे थे, तो ये उसका ही नेक्स्ट पार्ट है जहाँ पे हम रिमेनिंग न्यूमेरिकल्स कंप्लीट करेंगे। A carrier wave of frequency 1 megahertz and amplitude 100 volt is modulated by frequency 5 kilohertz, producing 50% modulation. Calculate the amplitude and frequency of LSB and USB. तो यहाँ पे हमें परसेंट मॉड्यूलेशन दिया गया है जो कि है 50%। तो इसमें से हम सिर्फ मॉड्यूलेशन कितना है वो निकाल सकते हैं। जब हम इस परसेंट को 100 से डिवाइड करेंगे तो हमें सिर्फ मॉड्यूलेशन इंडेक्स पता चलेगा जो है 0.5। अब हमें यहाँ पे एम्पलीट्यूड निकालना है, यानी कि एम्पलीट्यूड ऑफ साइड बैंड्स, जिसका फॉर्मूला है मॉड्यूलेशन इंडेक्स इंटू EC upon 2। अब यहाँ पे हमें मॉड्यूलेशन इंडेक्स पता है जो कि है 0.5 और EC यहाँ पे दिया गया है एम्पलीट्यूड 100 वोल्ट, कैरियर वेव का एम्पलीट्यूड, तो यहाँ पे हमने वो ले लिया 100 वोल्ट्स अपॉन 2। अब इसको कैलकुलेट करने के बाद आंसर आएगा 25 वोल्ट्स, तो एम्पलीट्यूड आ गया हमारा 25 volts. Frequency of USB, LSB और यूएसबी की फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो सबसे पहले हम यूएसबी की निकालेंगे जो कि आती है एफसी प्लस एफएम। अब एफसी यहाँ पे दिया गया है 1 मेगाहर्ट्ज, तो इसे हम किलो में कन्वर्ट कर लेंगे जो कि आ जाएगा 1000 किलो हर्ट्ज। तो 1000 और यहाँ पे एफएम दिया है 5 किलो, तो ये डायरेक्टली लेना है क्योंकि ये किलो में ही है, तो 1000 प्लस 5 जो कि आ जाता है 1005 kilo hertz. Frequency of LSB, तो यहाँ पे हमें एडिशन करना होता है यूएसबी में, तो यहाँ पे हम सब्सट्रैक्शन करेंगे FC minus FM equals to 1000 minus 5 जो कि आ जाता है 995 किलो हर्ट्ज। तो इस तरह से हमने एम्पलीट्यूड निकाला यूएसबी और एलएसबी, जो भी हमें निकालना था क्वेश्चन में दिया था वो हमने सारे क्वांटिटीज का आंसर निकाल लिया है। तो ये हमारा न्यूमेरिकल यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। An audio signal EM equals to 60 sin 3140 T and carrier EC equals to 120 sin 4 pi 10 raised to 6 T. Find percent M, FC, FM, amplitude of sidebands.
यहाँ पे हमें क्वेश्चन में ई एम और ई सी दिया गया है। परसेंट एम मॉड्यूलेशन इंडेक्स निकालना है, एफ सी और एफ एम निकालना है, एम्पलीट्यूड निकालना है। तो सबसे पहले हम ई एम और ई सी इन दोनों को उनके स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज के साथ कंपेयर करेंगे। तो ई एम होता है capital E M sine two pi F M T. अब इसको अगर हमें जो भी वैल्यू दी है उसके साथ हम कंपेयर करते हैं तो हमें ई एम मिल जाएगा 60। टू पाई एफ एम का वैल्यू है यहाँ पे 3140, जो अगर हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे उस पे हम एफ एम की वैल्यू निकाल सकते हैं। टू पाई को राइट हैंड साइड ले लेंगे और इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें एफ एम मिल जाता है यहाँ पे 500 हर्ट्ज। इसी तरह से हम ई सी का इक्वेशन भी उसके स्टैंडर्ड इक्वेशन के साथ कंपेयर करेंगे। ई सी है capital E C sine two pi F C into T. यहाँ पे कैपिटल ई सी हो जाता है 120। जो भी हमें इक्वेशन दिया है उसके साथ हमें कंपेयर करना है तो ई सी आ जाएगा 120, टू पाई एफ सी हो जाता है 4 पाई टेन रेस टू सिक्स। तो इस दोनों को हम फिर से कंपेयर करेंगे। Two pi F C equals to four pi ten raise to six, pi pi तो कैंसिल हो जाएगा तो two F C equals to four ten raise to six. तो इसे हम एफ सी के लिए कैलकुलेट करेंगे तो एफ सी आएगा 2 मेगा हर्ट्ज। इस तरह से हमने एफ एम और एफ सी की वैल्यूज निकाल ली है। अब हमें निकालना है मॉड्यूलेशन इंडेक्स, वो होता है ई एम अपॉन ई सी, जो कि है 60 अपॉन 120 इक्वल्स टू आ जाएगा 0.5। बट हमें क्वेश्चन में पूछा गया है परसेंट मॉड्यूलेशन, इसीलिए हमें इस मॉड्यूलेशन इंडेक्स को परसेंट में कन्वर्ट करना जरूरी है। तो परसेंट मॉड्यूलेशन आ जाएगा 0.5 इंटू हंड्रेड, जो कि है 50%। Amplitude of side band equals to M E C upon two. Modulation index निकाला है, ई सी की वैल्यू हमें दी गई है, तो मॉड्यूलेशन इंडेक्स 0.5 इंटू ई सी दिया गया था, यानी कि हमने जो भी स्टैंडर्ड इक्वेशन के साथ कंपेयर करके निकाला था ई सी 120 अपॉन 2, इसे कैलकुलेट करने के बाद आंसर आएगा 30 वोल्ट्स। तो एम्पलीट्यूड ऑफ साइड बैंड्स आ गया है 30 वोल्ट्स। इस तरह से ये क्वेश्चन भी हमने कंप्लीट सॉल्व कर लिया है। तो इसी तरह से हमें एग्जाम में डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन का जो पूछने का तरीका है वो सेम होता है, बस वैल्यूज जो है वो डिफरेंट आती है। तो इसीलिए हमें जो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है, जैसे कि ई एम ई सी का स्टैंडर्ड इक्वेशन, फिर मॉड्यूलेशन इंडेक्स का फॉर्मूला, उसे परसेंट मॉड्यूलेशन में कैसे कन्वर्ट करना है वो, साइड बैंड्स का फॉर्मूला, एल एस बी, यू एस बी, ये सारे क्वांटिटीज के फॉर्मूले पता होने ज़रूरी है।
अगर हमें ये पता है तो हम कोई भी क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने दो न्यूमेरिकल्स पूरे सॉल्व करके देखे हैं। अगर आपको इस न्यूमेरिकल्स में कुछ भी डाउट्स या क्वेरीज है तो आप comment section में ज़रूर पूछें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.